नवस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नज़र डालते है अचकी प्रमुख खबरों पर मोहन भागवत ने कहा कि आरक्षन सामाजिक नहीं राज ने दिखे समिक्षा हो आरेजस प्रमुख मोहन भागवत ने अपने संगठन के मुख पत्रों पांच जन्य और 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 अर्गिनाईजर में दिये एक साक्षातकार में सुझाओ दिया कि आरक्षन की समिक्षा होनी चाहिए क्योंकि आरक्षन का अब राजनिती करण हो चला है आरक्षन पर राजनिती का आरोप लगाते हुए भागवत ने कहां कि एक समिती बनाई जानी चाहिए जो ये तय करे कि कितने लोगों को और कितने दिनों तक आरक्षन की आवशक्ता होनी चाहिए उन्होंने कहां कि सवविधान में सामाजिक रूप से पिछडे वर्क पर आधारित आरक्षन निती की बात है तो वो वैसी हो जैसे सवविधान कारों के मन में थी वैसा उसको चलाते तो देश में आज ये सारे प्रशन खड़े नहीं होते उसका राजनिती के रूप में उपयोग किया गया है लेकिन अब इसकी समिक्षा होनी चाहिए बिजिसी आया के अध्यक्ष जगमोहन डालमिया का निधन भारतिय खेलों के सबसे कद्दावर प्रशासक और भारतिय क्रिकेट कंट्रोल बोड के अध्यक्ष जगमोहन डालमिया का रहिवार देश्राम को कौलकता के एक अस्पताल में निधन हो गया डालमिया पीचोतर वर्ष के थे डालमिया को गुरवार देर रात दिल का दौरा पढ़ने पर कौलकता के बीएम बिल्डा हार्ट रिसर्च इंस्टिटूट अस्पताल में भड़ती कराया गया था डालमिया का जन्मा 30 मई 1940 को कौलकता में हुआ था वो 1989 से BCCI से जुड़े थे अंतराश्टिय क्रिकेट परिशद में पहले भारती अध्यक्ष बने डालमिया को भारती क्रिकेट में आर्थिक क्रान तिलाने का श्रेय जाता है वो 1983 में BCCI के कोश अध्यक्ष बने थे जब भारत ने पहली बार एक दिवसिये विश्वकब जीता था मन की बात में प्रधान मंतरी ने की खादी पहनने की अपील प्रधान मंतरी ने देशवासियों से मन की बात की इस दोरान उन्होंने कहा कि इस कारिकरम के जरीए उन्हें काफी कुछ मिला है उन्होंने लोगों से अपील की कि लोग इस बार दिवाली में मिट्टी के दिये जला है प्रिधानमंत्री ने इसके साथ ही खादी के कपड़े पहनने की भी अपील की प्रधान मंत्री ने खा कि पिछले दिनों उन्हें सेना के जवानों के साथ समय बिताने का आउसर मिला 1965 में पाकिस्तान के साथ हुए युद्ध के 50 स्वर्ष पूर्ण हुए उसके निमित्र इंडिया गेट के पास एक शौरेंजली प्रदर्शनी आयुजित की गई और इसे मैंने चाओ से देखा उन्हेंने खा कि यहां पूरा इतिहास जिन्दा करके रख दिया है सौंदर रिबोत की दुरुष्टी से देखे तो भी उत्तम है इतिहास की दुरुष्टी से देखे तो बड़ा गौरोव प्रदान करने वाला है और जीवन में प्रेणा के लिए देखे तो शायद मातरु भूमी की सेवा करने के लिए इससे बड़ी कोई प्रेणा नहीं हो सकती